तो जो अपनी fraction है fraction को आप सभी को पता है कि क्या मानेंगे x upon y जहाँ पर x क्या है अपना numerator और y क्या है denominator अब क्या असन क्या coding 3 is added to the denominator तो denominator y है तो y के अंदर क्या करना है add करना है कितना 3 और जो अपना numerator है 2 is subtracted from the numerator numerator x है और उसमें से subtract करना है कितना 2 तो अपनी जो fraction है यह fraction becomes 1 upon 4 fraction हो जाएगी 1 upon 4 अब इसे solve करते हैं 4 इधर multiply में आएगा तो 4 multiply होगा इससे x minus 2 से और जो y plus 3 है multiply होगा 1 से तो y plus 3 ही आएगा तो इससे solve करेंगे तो 4 को x से multiply करेंगे 4 x minus 4 को 2 से multiply करेंगे 4 to the 8 equal to y plus 3 अब यहाँ से आपको पता है कि हम लोग y की value find कर सकते हैं तो 4 x minus 8 यह plus 3 है तो minus इधर 3 आ जाएगा transpose करने पर इधर आ गया y तो 4 x यह minus 8 minus 3 तो minus का कितना हो जाएगा 11 equal to y तो यह y की value आ गई है जो कि अपनी first equation है आगे क्योंसन है and when 6 is added to the numerator यानि अपना x था numerator उसमें add करना है कितना 6 तो x plus 6 और जो denominator है उसमें क्या करना है the denominator is multiplied by 3 तो y है y को multiply करना है किसे 3 से तो fraction क्या हो जाएगी it becomes 2 upon 3 तो 2 upon 3 अपनी fraction हो जाएगी तो यह हो गया x plus 3 यहाँ से आप लोग देखेंगे कि यह 3 y हो गया तो 3 से 3 cut भी जाएगा क्योंकि 3 इधर divide में है multiply में है जाएगा तो यह दोनों cut जाएगे तो यहाँ से आप लोग ऐसे तरीके से solve कर सकते है कि यह 3 या पीस तरीके से कर लिजिए 3 multiply होगा x plus 6 से और इसको मैं लिखू 3 y हो गया 3 y multiply होगा किसे 2 से तो यह 3 into y ही है तो 3 से 3 क्या हो जाएगा cut जाएगा तो यहाँ से यह हो गया x plus 6 और इधर हो गया y 2 into y तो y की जिए हम लोग value put कर लेते हैं कौन सी 4 x minus 11 यह अपनी value थी जो कि first equation में हमने लिख रखी है तो x plus 6 2 को multiply करेंगे 4 x तो 4 to 8, 8 x और 2 को multiply करेंगे 11 से 11 to 22 अब इसे solve कर लेते हैं यह अपना 6 है minus 22 है transpose करेंगे तो plus 22 आजएगा यह 8 x अपनी जिएपे है plus में x है इधर आएगा तो minus x हो जाएगा 22 और 6 कितना हो गया 28 हो गया 8 x में से minus किया x तो अपने पास रह गया 7 x तो 28 यह 7 आजएगा divide में तो x equal to 28 upon 7 तो x equal to कितना आजएगा 7 for the 28 तो यहां से x की value हम लोग ने find कर ली कितनी 4 तो x की value आचुकी है 4 अब बात करते है y की तो y कैसे find करेंगे तो 4 into x x कितना है 4 minus 11 तो अपने पास आजएगा क्या y तो 4 for the 16 यह अपनी fraction है वो कितनी है x upon y तो 4 upon 5 यह अपनी equation है यह आचुकी है fraction 4 upon 5 इसको check भी कर सकते हैं इसमें भी value पूट कर सकते हैं चाहिए इसमें कर सकते हैं जैसे x plus 6 तो 4 plus 6 कितना होगा 10 और 5 को multiply करेंगे 3 से 5 3 जा 15 तो दोनो 5 से divide होते हैं इस तरीके से हम अपना answer चेक कर सकते हैं तो वीडियो समझ में आ गया होगा कि असन का answer बहुत easy था तो वीडियो को like जरूर करें चैनल को subscribe गरें मिलेंगे next वीडियो में Thank you